सो हेलो कोनिचिवा मिनासान, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। एंड आप लोगों का जो JLPT n5 का कोर्स है वो कंप्लीट हो चुका है एंड 7 जुलाई को एग्जाम भी है। तो जो लोग फर्स्ट टाइम पेपर देने जा रहे हैं उनके माइंड में ये होगा कि JLPT का जो पेपर होता है जापानीज का वो कैसा होता है, किस तरीके से उसके क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं, कितना टाइम मिलता है हमें क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, एक क्वेश्चन पे कितने सेकंड का टाइम मिलता है। मिनट तो बिल्कुल भी नहीं मिलता है। एक जो क्वेश्चन पेपर होता है, एक क्वेश्चन होता है, उस क्वेश्चन पे हमें कितना टाइम मिलता है, ठीक है, वो देखेंगे, साथ में मिलकर सॉल्व करेंगे JLPT n5 का क्वेश्चन पेपर। और साथ में हम लोग इस चीज़ को समझेंगे कि कितना ज़रूरी होता है टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि टाइम मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि बिल्कुल भी टाइम हमें नहीं मिलता है। सो चलिए साथ में मिल करके क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं, देखते हैं हमें कितना टाइम लगता है। तो जो मैंने JLPT n5 का क्वेश्चन लिया है, Kanji का वोकैब एंड ग्रामर, इसको मिलकर के सॉल्व करते हैं। क्योंकि जब भी एग्जाम आता है ना तो कितने पैटर्न में होता है, Kanji होता है, वोकैब होता है, ग्रामर होता है, रीडिंग सेक्शन होता है एंड लिसनिंग सेक्शन होता है। तो इन सब में हमें कितना कितना टाइम मिलता है, कितने टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है, ये सब देखेंगे। सो चलिए
तो मैंने यहाँ पे ले लिया है सैंपल क्वेश्चन पेपर। आप सब देख सकते हो कि ये जो क्वेश्चन पेपर है ये क्या है, ये सैंपल है, ठीक है। लिखा हुआ है यहाँ पे क्या, N5 गेंगो चिस्की मोजी एंड गोई। टाइम यहाँ पे कितना मिलता है हमें, 25 मिनट फुन नीजू गोफुन, यानी 25 मिनट का हमको टाइम मिलता है किसके लिए, Kanji के लिए एंड वोकैब के लिए, ठीक है। चुई नोट्स यानी कुछ दिया हुआ है जिसको आप सब पढ़ सकते हो जापानीज में एंड इंग्लिश में भी, ठीक है, समझ गए, ओके। एंड यहाँ पे नीचे जैसे आप आओगे पे क्या दिया हुआ है, examine registration number and name लिखा होता है। नेम लिखने के लिए यहाँ पे जगह दिया होगा जिसपे आपको नेम लिखना होगा, ठीक है। जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको यहाँ पे आपको देना होगा, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं। इसमें कितने रूल रेगुलेशन दिए हुए हैं, 1 2 3 4 5। तो ये सारी चीजें आप रूल रेगुलेशन पढ़ लेना, हिंदी कह रही हूँ, इंग्लिश और जापानीज दोनों में दिया हुआ है, आप सब देख सकते हैं। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, रे ओकिना ए गा आरिमास, ओकिना ए गा गा ए गा, ओकिना ए गा आरिमास। अब यहाँ पे कैसे फील करना है जब आप क्वेश्चन पेपर लोगे तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, रे। रे मीन्स क्या होता है, एग्जाम्पल। देखिए यहाँ पास से ला करके दिखाती हूँ मैं एग्जाम्पल। क्या कह रहा है, ओकिना ए गा आरिमास। ओकिना, ओकिना मीन्स क्या होता है, बिग। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ओकिना। ये क्या था, ओकी का Kanji था, ठीक है, ओकी मीन्स बिग होता है। अब इसमें इसी तरीके से आपको चूज करना है, ओकिना, ओकिना एंड दाइकिना, ताइकिना, ठीक है। तो क्वेश्चन इसका आंसर क्या होगा उसको चूज करना है। जैसे 4 दिया हुआ है ना, 1 2 3 4, 4 दिया हुआ है, तो किसी एक को आपको चूज करना है जो आंसर इसका सही होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ओकिना, तो ये फर्स्ट वाला आंसर सही है, तो क्या किया यहाँ पे 1 2 3 4 था यहाँ पे। ऐसे ही आपको शीट मिलेंगे जिसको आपको फिल करना होगा। तो जो आंसर सही है उसको आपको लग रहा है कि एक है, तो एक को इस तरीके से अच्छे से आपको फील कर देना है। अगर 2 है तो 2 करना है, 3 है तो कोई, यानी एक लाइन में एक ही क्वेश्चन का आप एक ही आंसर दे सकते हो। ये नहीं कि आपको ये लग रहा है तो चलो थोड़ा सा इसको कर दिया, एक नंबर को कर दिया, थोड़ा सा 4 को कर दिया, तो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। जब भी आप आंसर सर्कल कर रहे हो, जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल ऐसे सर्कल है और इसको आपने थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे करके आधा करके छोड़ दिया, पूरा अच्छे से इस तरीके से फील नहीं किया, तो भी आपका गलत माना जाएगा, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान रखना है ताकि अच्छे से आप उसको फील कर पाओ, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1। थोड़ा सा और जूम कर देते हैं ताकि अच्छे से दिखे आप लोगों को, ठीक है। अब दिख रहा है अच्छे से, ओके। चलिए अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कोई Kanji दिया हुआ है, देपातोनी खाईमोनोनी इकिमास्ता। अब ये क्या है, इसका Kanji आपको पता है, चलिए देखते हैं। सेंसु जेंसु सेंसु जेंसु, जेंसु होगा क्या? नहीं, जेंसु नहीं होगा। तो ये दो क्वेश्चन तो क्या हमें पहले ही पता चल गया, ये सही नहीं है। अब क्या होगा, सेंसु मीन्स होता है लास्ट वीक, यानी पिछले हफ्ते, ठीक है, ओके। सेंसु, अब इसका आपको ध्यान देना है, दोनों सेंसु है, सेंसु एंड सेंसु, बट एक क्या है, एक का प्रोनाउंसिएशन क्या आ रहा है, लॉन्ग है, और एक का शॉर्ट है, सीधे सेंसु सेंसु। तो क्या होगा, आपको अच्छे से पहले इसका ध्यान रखना होगा कि आप अच्छे तरीके से वोकैब वगैरह या फिर Kanji जब देख रहे हो तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका आंसर क्या होगा, सेंसु, ये लॉन्ग वाला आंसर होगा, ठीक है, ओके। चलो इसका इसको हम सर्कल कर देते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब देख लेते हैं दूसरा।
क्या कह रहा है? गोहान नो दे सांपोसीमास, गोहान नो दे सांपोसीमास। ये क्या चीज का Kanji है? यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? सुगी उसिरो माए आतो। ये कह रहा है गोहान नो, गोहान मीन्स क्या होता है? मील, ठीक है। सांपोसीमास, सांपोसीमास मीन्स होता है वॉक। अब क्या कह रहा है कि गोहान के माए मीन्स होता है फ्रंट, पहले, उसिरो मीन्स बैक, सुगी मीन्स नेक्स्ट। ये क्या करेंगे? वॉक करेंगे? नहीं, ये क्या होता है? आतो यानी आफ्टर। ये कह रहा है कि गोहान नो आतो, सुगी होगा क्या? नहीं होगा। उसिरो मीन्स क्या होता है? बैक, तो होगा नहीं। माए नहीं, क्या? क्योंकि कोई भी खाना खाने के बाद ही तो टहलता है, खाना खाने के बाद ही टहलने जाते हैं। तो क्या कह रहा है? गोहान नो दे सांपोसीमास, क्या होगा? गोहान नो आतो दे सांपोसीमास, ठीक है। आफ्टर मील आप टहलने जाएंगे, यानी सांपोसीमास, सांपोसीमास्ता, ठीक है, कि टहलने गया था, ठीक है, ओके। चलिए अब थर्ड नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्ड नंबर क्या है? मो इचिदो ते खुदासाई। मो इचिदो यानी वंस मोर। अब चलिए साथ में देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड, मो इचिदो ते खुदासाई। मो इचिदो मीन्स होता है वंस मोर। अब यहाँ पे क्या होगा? इते, खिते, माते एंड ताते, ठीक है। ते फॉर्म को कैसे कन्वर्ट करते हैं वर्ब में, वो अगर आप लोग को पता होगा तो ये क्या है, ठीक है। तो ये क्या है? इत्ते खुदासाई होगा, खित्ते खुदासाई होगा, माते खुदासाई होगा या ताते खुदासाई होगा, ठीक है। मो इचिदो यानी वंस मोर खित्ते खुदासाई, वंस मोर कम प्लीज होगा? नहीं, ये नहीं होगा। वंस मोर माते खुदासाई यानी वेट खुदासाई होगा, माते मीन्स होता है प्लीज वेट। ताते खुदासाई प्लीज स्टैंड यानी प्लीज खड़े रहिए होगा? नहीं। इत्ते मीन्स क्या होता है? ईमास मीन्स होता है टू से। तो क्या कह रहा है? मो इचिदो इत्ते खुदासाई, मो इचिदो इत्ते खुदासाई, प्लीज से अगेन, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे क्या है फोर्थ में? चिकाकुनी गा आरिमास। चिकाकू मीन्स नियर बाय, चिकाकुनी आरिमास। कावा, कावा मीन्स क्या होता है? यामा, इके एंड उमी। उमी मीन्स क्या होता है? शी। इके मीन्स पॉन्ड, कावा मीन्स रिवर। ये Kanji क्या चीज का है?
माउंटेन का। क्या चीज, सॉरी ये क्या चीज का Kanji है? माउंटेन का। तो आंसर क्या होगा ये, ठीक है, यामा। ओके चलो अब देख लेते हैं। कोनो होतेरुआ हेयागा इदेस, कोनो होतेरुआ, कोनो होतेरुआ हेयागा इदेस। क्या कह रहा है, किस चीज का Kanji है? शुकुनाई यानी फ्यू, ओई, सेमाई, हिरोई। Hiro means wide, semai means narrow, oi means big. कोनो होतेरुआ हेयागा ओई देस यानी ओई का Kanji है। आंसर क्या हो जाएगा? सेकेंड। ठीक है। तोमोदाची तो इत्सियो नी नी इकिमास, तोमोदाची तो इत्सियो नी इकिमास, ये क्या चीज का Kanji है? गाक्को का। अब इसमें क्या होगा, गाक्को कौन सा होगा? गाक्को, गाक्को, गाक्को एंड गाक्को। गाक्को ये क्या है? गाक्को, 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 ये होगा, ये लॉन्ग प्रोनाउंसिएशन होता है, गाक्को, गाक्को। ठीक है, समझ में आ गया कि किस तरीके से आपको समझना है। कोई एक जैसे थर्ड है तो थर्ड को आपको फील करना है। ओके, अगर देखिए यहाँ पे क्या है, एन पेत्सु, एन पेत्सु मीन्स क्या होता है? पेंसिल। एन पेत्सु गा, ये रोकू का Kanji है एंड ये बोन होन का Kanji है, आरिमास। एन पेत्सु गा आरिमास क्या होगा? रोकू बोन आरिमास, रोकू पोन आरिमास, रोक बोन आरिमास, रोपोन आरिमास। तो काउंटिंग मैंने सिखाया था कि कैसे किसी भी लॉन्ग थिंग्स को आप काउंट कर सकते हो। ठीक है, एन पेत्सुगा रोकुबोन होगा नहीं, रोकुपोन नहीं, रोपोन नहीं। आंसर क्या होगा? रोपोन आरिमास। ठीक है, समझ में आ गया। ओके, कोनो शिनबुन वा इकुरा देश का, कोनो शिनबुन वा इकुरा देश का। अब इसमें से शिनबुन का कौन सा है? शिनबुन। यहाँ पे क्या हो रहा है कि Kanji दिया हुआ है, इसका वर्ड आपको सिलेक्ट करना है। कोनो शिनबुन वा इकुरा देश का, कोनो शिनवोन, ये क्या है? शिनवोन होगा नहीं। कोनो शिनबुन सीमुन होगा नहीं, शिबुन नहीं। आंसर क्या होगा? सिनबुन। सिनबुन मीन्स क्या होता है? न्यूज़पेपर। तो इसका आंसर क्या हो गया? सेकंड। ओके, नेक्स्ट, कोनो कामेरा वा देस। अब ये क्या चीज का Kanji है? थकाई, यासुई, ओमोई, कारुई। थकाई मीन्स क्या होता है? टॉल। तो ये क्या कह रहा है कि ये कैमरा जो है वो टॉल है, हाई है, नहीं, ये नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? यासुई। नेक्स्ट क्या है? ओमोई। ओमोई मीन्स हेवी। कोनो कैमरा वा heavy, this camera is heavy, नहीं, क्योंकि ये हेवी का Kanji नहीं है। कारुई, कारुई मीन्स क्या होता है? लाइट। तो ये कारुई का भी Kanji नहीं है। कोनो कैमरा वा यासुई देस, ये क्या चीज का Kanji है? यासुई। तो यहाँ पे क्या आएगा? यासुई। यानी Kanji देख के आपको समझ जाना चाहिए कि इसको क्या पढ़ते हैं, ठीक है। यानी जहां भी ये लिखा हो, फुरिगना ना लिखा हो, तो इसको क्या पढ़ेंगे? यासुई देस। कोनो कैमरा वा यासुई देस। ओके। खासा वा नी आरिमास, खासा वा डैश नी आरिमास। अब ये क्या चीज का Kanji है? ये नाका सोतो नीवा। नीवा मीन्स गार्डन होता है, नाका मीन्स अंडर होता है, ये मीन्स अप एंड नाका मीन्स खासावा नी आरिमास, खासावा नी। तो यहाँ पे Kanji क्या हो जाएगा? सोतो, खासावा सोतो नी आरिमास। समझ गए? चलिए, Kanji में ही मेन आता है, पता है क्या, कि आपको वहां पे दिया होगा 4 ऑप्शन, उसमें से कोई एक आपको चूज करना होता है। ये क्या है? वोकैब के लिए, ठीक है। ये क्या चीज के लिए यूज होता है? वोकैब के लिए। Kanji हो गया खत्म, अब आपको वोकैब सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है आसोको दे बाशुनी डैश नारी मास्ता, शुकी मास्ता, अगारी मास्ता, हायरी मास्ता। तो इन्होंने क्या लिखा? नोरी मास। नोरी मास मीन्स होता है गेट राइड। तो 1 आंसर इसका हुआ, तो यहाँ पे 1 उन्होंने 1 फिल किया हुआ है। तो इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए देखते हैं। वातासिनो हेयावा कोनो डैश नो निकाई देस। वातासिनो हेयावा कोनो डैश नो निकाई देस, यानी मेरा जो रूम है वो this dash के सेकेंड फ्लोर पे है। निकाई मीन्स होता है सेकेंड फ्लोर। अब सेकेंड फ्लोर किसके लिए होगा? एरेबेता। एरेबेता मीन्स क्या होता है? एलिवेटर। तो इसका होगा क्या? नहीं। पुरु, पुरु मीन्स होता है स्विमिंग पूल, तो स्विमिंग पूल में फ्लोर होता है क्या? नहीं, क्योंकि स्विमिंग पूल में आप कहाँ से फ्लोर बनाओगे। ओके, एयाकोन, एयाकोन मीन्स क्या होता है? एसी, एयर कंडीशनर। तो यहाँ ये आंसर होगा क्या? नहीं। ये क्या है? अपातो, अपातो मीन्स होता है बिल्डिंग। वाताशी नो हेयावा कोनो अपातो नो निकाई देस। क्या कह रहा है? वाताशी नो हेयावा कोनो अपातो नो निकाई देस, कि जो मेरा रूम है वो इस अपार्टमेंट के सेकेंड फ्लोर पे है। तो आंसर क्या हो गया? 4। ठीक है, समझ में आ गया। ओके, अब देख लेते हैं नेक्स्ट। सातोशान वा गीताओ जोजुनी डैश। क्या कह रहा है? सातोसान जो है वो गीता में क्या है? गुड एट है, अच्छा है। तो गीता क्या चीज है? गीता मीन्स होता है गिटार। गिटार को हम क्या करते हैं? उताई मास। उताई मास होता है सिंग अ सॉन्ग। तो ये होगा क्या? नहीं। खिखी मास टू लिसन, ये होगा क्या? नहीं। गीता को जोजुनी यानी गीता सुनने में अच्छा है क्या? नहीं, ये क्वेश्चन ही नहीं बन रहा है। ओके, ये क्या है? हिकी मास। ठीक है, ये भी हिकी मास मीन्स होता है प्ले, और ये क्या है? आसोबी मास मीन्स भी होता है प्ले। तो यहाँ पे क्या होगा? सातो शानवा गीताओ जोजुनी क्या होगा? हिकी मास, यानी गीता को अच्छे, गिटार को अच्छे से प्ले करते हैं। आसोबी मास मीन्स प्ले होता है, यानी गार्डन में कहीं खेल रहे हैं, कुछ कर रहे हैं उसका, तो ये नहीं होगा। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं आगे। तेबुरुनी ओ सारा तो होशियो डैश खुदासाई। तेबुरुनी यानी टेबल पर, ये क्या दिया हुआ है? काताकाना। तेबुरु मीन्स टेबल, टेबल पर, ओ सारा तो, ओसारा मीन्स प्लेट, एंड होशियो डैश खुदासाई, होशी मीन्स स्पून, चम्मच, खुदासाई। अब क्या कह रहा है करने के लिए? नराबेते खुदासाई, तोते खुदासाई, थाबेते खुदासाई, अराते खुदासाई। अराते मीन्स अराइमास टू वॉश, थाबेते मीन्स टू ईट, तोते मीन्स टू टेक, नराबेते मीन्स अरेंज, अरेंज करना, ठीक है, टू अरेंज। तो क्या होगा यहाँ पे आंसर? ये होगा क्या? टू टेक नहीं, थाबेते होगा नहीं, अराते होगा क्या? नहीं। क्या आंसर होगा? नराबेते। ठीक है, ओके। क्यों? क्योंकि कह रहा है कि तेबुरुनी ओ सारा तो होशियो नराबेते खुदासाई, यानी टेबल पे प्लेट और स्पून को अच्छे से अरेंज कर दो प्लीज। ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। खेसा सोजी ओ सित्ताकारा हेया ओ डैश देश। खेसा सोजी ओ सित्ताकारा हेया ओ डैश देश। क्या कह रहा है? खेसा मीन्स होता है this morning, सोजी ओ सित्ताकारा आफ्टर, सोजी मीन्स होता है, सोजी सीमांस मीन्स होता है क्लीन अप, यानी सोजी सित्ताकारा यानी क्लीन करने के बाद, हेयावा यानी रूम, डैश देश। क्या हो गया रूम? खीरे देश, खित्तानाई देश, आकारुई देश एंड कुराई देश। कुराई मीन्स क्या होता है? ब्लैक। क्लीन करने के बाद ब्लैक हो गया क्या? नहीं। आकारुई चमकीला हो गया? नहीं। खित्तानाई डटी हो गया? नहीं। क्या कह रहा है? खेसावा सोजी सित्ता काड़ा हेयावा हीरे देश, यानी सुबह में मैंने रूम साफ किया था, उसके बाद क्या हो गया? खीरे मीन्स होता है ब्यूटीफुल, क्लीन, यानी ब्यूटीफुल लग रहा है, क्लीन लग रहा है। ठीक है, समझ गए? ओके, अब चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। नेक्स्ट है क्योवा गोह्याकू डैश ओयोगी मास्ता। क्योवा गोह्याकू ओयोगी मास्ता। क्योवा means today, गोह्याकू means 500, ओयोगी मास्ता means swim. ठीक है, क्योवा गोह्याकू दो, दो होगा क्या? नहीं। क्योवा गोह्याकू बान? नहीं। क्योवा गोह्याकू मेतेरु एंड क्या है? गुरामु। तो ग्राम किसके लिए? मीटर क्या है? मेतेरु मतलब क्या है? मेतोरू मीन्स मीटर एंड गुरामु मीन्स ग्राम। तो ग्राम किसके लिए यूज होता है? वजन के लिए, लाइक 100 ग्राम, 200 ग्राम, 500 ग्राम, इसके लिए। तो ये होगा क्या? नहीं। ये क्या कह रहा है कि क्योवा गो ह्याकू मेतेरु मेतोरू, क्योवा गो ह्याकू मेतोरू ओयोगी मास्ता, यानी आज मैंने 500 मीटर स्विम किया, ठीक है, यानी तैरा। तो आंसर क्या हो गया? थर्ड। ठीक है, समझ गए? ओके, नेक्स्ट देखते हैं एकीकारा यानी स्टेशन से, फ्रॉम स्टेशन ताइशिकान मादे, ताइशिकान मादे, ताइशिकान तक, मादे नो डैश ओ खाइते खुदासाई, यानी स्टेशन से लेकर के, स्टेशन से ताइशिकान तक डैश ओ खाइते खुदासाई, यानी प्लीज खाइते खुदासाई मीन्स होता है ड्रॉ समथिंग। अब क्या ड्रॉ करना है? खिप्पू। खिप्पू मीन्स होता है टिकट। टिकट कोई ड्रॉ कर सकता है क्या? नहीं। थेगामी, थेगामी मीन्स क्या होता है? लेटर। लेटर को कोई ड्रॉ करेगा? नहीं। अब ये क्या है? सासिन। सासिन मीन्स होता है फोटो। फोटो को कोई ड्रॉ करेगा? यहाँ पे क्या करा है? यहाँ से यहाँ तक, यानी स्टेशन से लेकर के ताइशिकान तक, लाइब्रेरी तक फोटो को ड्रॉ करो, नहीं, कोई सेंस ही नहीं बन रहा है। चीजू, चीजू मीन्स क्या होता है? मैप। तो आंसर क्या होगा?
सेकेंड, एकी कारा ताइशिकान मादे नो चीजुओ खाइते कुदासाई। स्टेशन से ताइशी मादे तक मैप को प्लीज ड्रॉ कर दो, ठीक है। सो समझ में आ गया। अब ये क्या है, बीच बीच में यहाँ पे क्या दिया हुआ है, कतकना दिया हुआ है। ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, आप सबको पता है ऑलरेडी। ये क्या कह रहा है, खेसा सावा ओ आबिमास। खेसा मीन्स this morning, सावा मीन्स सावा, आबिमास means to have a bath. अब इसमें सावा का कौन सा कतकना आएगा, पता है किसी को? ये होगा क्या? नहीं, ये नहीं, ये नहीं। तो आंसर क्या होगा, 1। तो आपको कतकना भी अच्छे से I hope आप लोगों ने लर्न किया हो तो आपको ये सेक्शन इजी लगेगा, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल सिमिलर लगता है। सी शा ये सारी चीज़ें बहुत सिमिलर लगता है कतकना में, दोनों एक जैसे ही लगते हैं, थोड़ा बहुत का कंफ्यूजन होता है। ओके, नेक्स्ट है कोही और नोमी मास्ता। कोही ओ नोमी मास्ता। अब नोमी मास का Kanji कौन सा है इसमें, नोमी मास का इसमें Kanji कौन सा है, ये है क्या? नहीं, ये नहीं, ये नहीं। और आपको ये चारों बिल्कुल सिमिलर लग रहा होगा, बिल्कुल डिफरेंस थोड़ा थोड़ा का डिफरेंस है, क्योंकि दोनों सबका साइड साइड का एक जैसे ही है, आप सब देख सकते हो। बट फर्क क्या है इसमें, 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 ठीक है। तो मैं तो ऐसे इसको मेमोराइज की थी कि जैसे ये दिख रहा है ना, ऐसे ऐसे करके नल साइड का, तो नोबी मास मीन्स मतलब ऐसे नल टपक रहा है और ये हितो का Kanji है, तो इस टाइप से। तो इसका आंसर होगा ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कोनो बोसी वा शेन येन देस। कोनो बोशी वा शेन येन देस, यानी this hat is 1000 rupees, यानी ये जो टोपी है, बोसी मीन्स होता है कैप, टोपी कितने का है, येन मीन्स होता है जैसे इंडियन रुपीज होता है उसी तरीके का जापानीज में येन लगाते हैं, ठीक है। ये है Kanji इसका येन का, नहीं। ये Kanji है येन का, नहीं। ये Kanji येन का है, नहीं। येन का Kanji कौन सा है, ये है। तो इसका आंसर क्या हो गया, फोर्थ, ठीक है, समझ गए। ओके नेक्स्ट, सुकुदाई गा हनबान ओवारिमास्ता। सुकुदाई गा हनबान ओवारिमास। सुकुदाई मीन्स होता है होमवर्क, हानबान मीन्स होता है हाफ, ओवारिमास मीन्स होता है फिनिश, ठीक है। तो इसमें Kanji कौन सा है, हानबुन का। सुकुदाई गा हानबुन ओवारिमास्ता, हानबुन यानी हाफ, हाफ का यानी बुन का, इन दोनों का Kanji कौन सा ये है क्या, तो आंसर होगा नहीं।
ये और ये है क्या? तो नहीं। तो अगर दूसरे तरीके से आप ये सब देख सकते हो कि दो में से आपको लगभग कोई कंफर्म लग रहा है कि कौन सा है, तो ये देखना, ठीक है। तो नहीं, अब कंफ्यूजन थोड़ा सा क्या हो गया कि इसमें से अब कौन सा होगा, तो कौन सा Kanji होगा, ये नहीं भी नहीं है, तो दोनों में से कोई एक चुनना है तो ये हो गया, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट देखते हैं। वातासिनो उचिनी खिमाशेंका, वातासिनो उचिनी खिमाशेंका, मेरे घर नहीं आओगे क्या, ये वाला होता है आंसर। खीमास का Kanji कौन सा होता है, ये होगा क्या? नहीं ही देंगे, बच गया। अब ये दोनों में से कंफर्म करना है एक्चुअली इन दोनों में से कौन सा है। तो अगर आपको तुक्का भी लगाना है तो जैसे दो आपको लग रहा है कि कोई गलत है तो दो को तो पहले ही हटा दो, बच गया क्या, दो। अब दो में से आपको चुनना है कि ये है या ये है, सही कौन सा है, तो थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालें, याद करें एंड फिर उसको आप सेलेक्ट आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो ये है क्या? नहीं, आंसर इसका क्या है, राइट, ये, ठीक है, समझ गए। ये क्या है, किनो तनाका सांतो आईमास्ता। किनो मीन्स यस्टरडे, तनाका सांतो, तो मीन्स विद तनाका, यानी तनाका के सान के साथ, आईमास्ता मिला था। तनाका से, तो मीन्स से भी होता है, विद भी होता है, ठीक है, ओके। तो आई मास का Kanji इसमें से कौन सा है, आपको दिख रहा है कि यहाँ आई मास्ता यानी आई मास्ता का Kanji कौन सा है, ये क्या है, मी मास्ता, तो ये नहीं है, ठीक है, ये क्या है, नहीं है। ये Kanji क्या है, खाई मास्ता, यानी राइट का Kanji है तो ये भी नहीं है। ये रीड का Kanji है तो ये भी नहीं है, ठीक है। आई मास्ता यानी ये है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, थर्ड, ओके। इमोतो तो ओनाजी फुकुओ खाई मास्ता। इमोतो तो यानी इमोतो मीन्स क्या होता है पता है आप लोग को, कि उसने मेरे जैसा, ओनाजी मीन्स होता है सेम, फुकू मीन्स होता है क्लॉथ, खरीदा, ठीक है। अब इसमें ओनाजी का Kanji कौन सा है, ये है क्या, नहीं, ये है क्या, तो दो तो मैंने पहले ही जो गलत है उसको मैंने हटा दिया, अब बचा दो, ठीक है। अब दो का इसमें से Kanji कौन सा है, ओनाजी। ओनाजी मीन्स क्या होता है, सेम, तो ये है क्या, नहीं, इसका Kanji ये हो गया, ठीक है, समझ गए, ओके। तो ये था वोकैब और Kanji का सेक्शन। सो I hope आप लोग को जो ये क्वेश्चन पेपर है इसका सॉल्व करने का तरीका आ गया होगा एंड बहुत इजी तरीके से मैंने समझाया कि किस तरीके से आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। I hope आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट जब हम लोग अब स्टार्ट करने वाले हैं jlpt n5
n5 का कोर्स तो कंप्लीट हो चुका, तो अब स्टार्ट करने वाले हैं JLPT N4 का। तो जैसे मैं कंटिन्यू अभी जो वीडियो कर रही हूँ उसी तरीके से सिर्फ ग्रामर का करूँ, या बहुत से कमेंट आ रहे थे, DM आ रहे थे मुझे इंस्टाग्राम पे, ईमेल पे कि आप मीना नो निहोंगो का जो बुक्स है आप उससे कंटिन्यू पढ़ाना स्टार्ट करें। तो मैं मीना नो निहोंगो का बुक से पढ़ाना शुरू करूँ या फिर मैं जो ऐसे अभी कंटिन्यू कर रही हूँ ओनली ग्रामर उस पर फोकस करूँ। सो आप सब कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड जो लोग पेपर देने जा रहे हैं उन सब लोग को गम्बाते खुदासाई, ऑल the best. मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट सीरीज JLPT N4 में। बाय बाय, सायोनारा।